नमस्कार दोस्तों, teachersin में आपका स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे Manonmaniam Sundaranar University, जो एक स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है। यहाँ PhD admission का notification ऑलरेडी आ चुका है 2021 एंड 22 के लिए, और यहाँ आप 27 सब्जेक्ट में PhD कर सकते हो। तो चलिए चलते हैं उसका ऑफिशियल Website में और वहाँ जाकर हम इसको डिटेल्स में डिस्कस करते हैं। शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि हम यहाँ teaching रिलेटेड सारे के सारे studies, competitive exams and jobs के बारे में डिस्कस करते हैं। तो जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिए। फ्यूचर में जो भी notification आएगा आपको सबसे पहले मिल जाएगा। तो ये आप देख सकते हो, ये है Manonmaniam Sundaranar University जो तमिलनाडु में लोकेटेड है और यहाँ ये एक स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है। यहाँ आप थोड़ा सा आप नीचे आओगे, आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा, देखिए अनाउंसमेंट, और यहाँ सारे के सारे जो लेटेस्ट notification है ये सारे के सारे स्क्रॉलिंग हो रहा है। इसी में आप देख सकते हो सेवनटीन्थ अगस्त में एक notification आपको यहाँ दिखाई दे रहा होगा, qualifying entrance examination for MPhil and PhD July 2021। तो रीड मोर के ऊपर हम क्लिक कर लेते हैं। तो ये है इसका notification, मैं इसको जूम कर लेता हूँ। तो अभी आप यहाँ देख सकते हो Manonmaniam Sundaranar University, यहाँ देखिए मेंशन किया गया qualifying entrance examination for MPhil and PhD through online portal July 2021। ये जो ऑनलाइन पोर्टल यहाँ मेंशन किया गया है। यहाँ और एक चीज मेंशन किया गया, आप पढ़ सकते हो, Bharat Ratna doctor M G Ramachandran centenary research fellowship is available to the meritorious scholars who enroll for the PhD full time in the university department. तो आपको इस प्रकार का फेलोशिप भी आपको मिल सकता है, ठीक है। Then instruction to the candidate, कुछ इंस्ट्रक्शन यहाँ मेंशन किया गया है, आप यदि चाहो तो पढ़ सकते हो। दो नंबर में आप देख सकते हो, नंबर टू में मेंशन किया गया है कि qualifying entrance examination is mandatory for the registration to the MPhil and PhD programme. Then number तीन में यहाँ मेंशन किया है candidates with NET, SET, JRF, GATE qualifications are exempted from the qualifying entrance examination, ठीक है। Then ये pass in the qualifying entrance examination is valid for the two years. आप यदि इसका जो एंट्रेंस है इसको आप यदि दोगे तो इसका जो एंट्रेंस एग्जाम का जो वैलिडिटी है ये दो साल के लिए रहेगा, ठीक है। Then fee for the qualifying entrance examination is two thousand rupees, इसके लिए आपको दो हज़ार रुपया देना पड़ेगा। Then online application for the qualifying entrance examination and online application for registration for MPhil and PhD are separate, ठीक है, अलग अलग आपको अप्लाई करना पड़ेगा। The PhD program online registration will be permitted twice a year, January and July session. Candidates are permitted to join in MPhil program once in a year and July only, ठीक है। Then MPhil admission through online will be made as per the university norms after publication of the result of the entrance examination for the academic year 2021 and 22। इसका पहले एंट्रेंस होगा, उसके बाद इनका एडमिशन शुरू होगा। Then qualifying entrance examination result shall be downloaded at the candidates soon uh, at the result of the publish, ये मेंशन किया गया है, आप चाहो तो इसको थोड़ा देख सकते हो। Then Bharat Ratna doctor M G R Ramachandra centenary research fellowship amount of the five thousand per month other than scholars, ठीक है, ये आपको पाँच हज़ार करके आपको मिल जाएगा, यहाँ आप देख सकते हो।
एक State University है इसलिए यहाँ आपको 5000 करके मिलेगा, मगर ये भी अच्छा है क्योंकि यहाँ का जो कोर्स ऑफ स्टडी के लिए यहाँ का जो प्रोग्राम का जो फी है, सॉरी PhD प्रोग्राम का फी है यह बहुत कम है, ठीक है। और इसके लिए जो आपको मिनिमम क्वालिफिकेशन चाहिए ये है मास्टर्स डिग्री में कम से कम 55% मार्क्स होना जरूरी है, ठीक है। बाकी 5% आपको रिलैक्सेशन मिल जाएगा S C S T O B C candidate के लिए। सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है, candidates will be admitted to the PhD program through a common entrance test for each discipline, इस प्रकार का मेंशन किया गया है, आप यहाँ चाहो तो देख सकते हो। इसके बाद एंट्रेंस के बाद आपका इंटरव्यू होगा। देखिए 4 नंबर में एक मेंशन किया गया है, नंबर 4 में, the interview will be for the testing the following 4 components. First one is research interest for the area, then competence to the proposed research, then feasibility of the institution to do the research, then contribution of the new additional knowledge. तो इस प्रकार का 4 चीज आपका देखा दिखा जाएगा, आप एलिजिबल हो कि नहीं PhD के लिए, ठीक है। बाकी यहाँ का जो एंट्रेंस होगा इसका देखिए टोटल जो मार्क्स है ये 50% है, ठीक है। Pass percentage in the entrance examination shall be as given below. तो 50% आपको रखना पड़ेगा आपका जो एंट्रेंस में, और 50% आपको क्वालिफाई करना पड़ेगा आपका इंटरव्यू में। तो एंट्रेंस पासिंग मार्क क्या है, टोटल 50 मार्क का क्वेश्चन होगा और इसमें से आपका जो पास मार्क है ये 25 है, ठीक है। एंड टोटल पासिंग मार्क 55 रखा गया है, इसको आप देख सकते हो। Then the result can be downloaded from the university website, ये मेंशन किया गया है। यहाँ देखिए एक मेंशन किया subject for the qualifying entrance examination, the candidates can appear for the qualifying entrance examination only in the disciplines of their study in PG. तो आपने जिस सब्जेक्ट में पीजी किया है उसी सब्जेक्ट में आपको एंट्रेंस देना पड़ेगा, नहीं तो यहाँ जो एक लिस्ट दिया गया इसी लिस्ट में से यदि किसी भी सब्जेक्ट में आप एंट्रेंस देना चाहते हो तो इसी सब्जेक्ट के अंदर ही ये होना चाहिए। बाकी सब्जेक्ट आप यहाँ देख सकते हो मेंशन किया गया है, discipline Tamil, then folklore, English, history and tourism, sociology, social work, economics, commerce, education, management studies, communication, physical education, library and information science, mathematics, physics, chemistry, statistics, environmental science, marine biotechnology, marine science, geotechnology, geology, criminology and criminal justice, biotechnology, microbiology, animal science, zoology, advance zoology and biotechnology, then the plant science, botany, plant biology and plant biotechnology, computer science, computer applications, computer science and engineering, information technology and engineering, nutrition and dietetics and psychology. इस प्रकार का सारे के सारे सब्जेक्ट में आप यहाँ चाहो तो PhD कर सकते हो। अभी इसका एंट्रेंस होगा, एंट्रेंस होने के बाद फिर से दोबारा इसका notification निकलेगा एडमिशन के लिए। अभी इसका सिर्फ एंट्रेंस होगा। बाकी कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स आप यहाँ देख सकते हो। Opening for the online portal already 17 तारीख से ये शुरू हो चुका है और क्लोजिंग जो डेट है इसका 31/8/2021। और आपका जो एंट्रेंस होगा, क्वालिफाइंग एंट्रेंस होगा, ये 13 से लेकर 14 तारीख को होगा, ठीक है। बाकी जो इन्फॉर्मेशन है ये आपको बाद में मिल जाएगा। और ये थोड़ा सा जो इन्फॉर्मेशन है ये तेलुगु तमिल में लिखा गया है, आप यदि चाहो तो इसको पढ़ सकते हो, ठीक है। तो ये था एक छोटा सा नोटिफिकेशन, जो भी आप इंटरेस्टेड हो जितना जल्दी हो सके अप्लाई करना है तो आप यहाँ अप्लाई कर सकते हो। तो ये था डिटेल्स, और इसका जो लिंक है मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ जाकर आप इसको डिटेल्स में देख सकते हो। So thank you, all the best.